Hello everyone, welcome to teacher education. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस Science की सेकंड क्लास में हम लोग जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है, आप लोग की स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हैं, जंतुओं व वनस्पतियों में वातावरणीय अनुकूलन। पहले हम लोग पढ़ेंगे अनुकूलन क्या होता है और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि ये जंतुओं में और पौधों में या आप मनुष्यों में किस तरीके के परिवर्तन होते हैं। इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले, क्लास सेकेंड को स्टार्ट करने से पहले, अगर आप में से जिसने क्लास फर्स्ट नहीं देखी है वो आप लोग एक बार ज़रूर देख लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी होगा। इसमें हम लोगों ने बड़े डिटेल से पढ़ा था कि सजीव निर्जीव में क्या अंतर है, उसके बाद पौधों और जंतुओं में क्या अंतर है, उसमें ढेर सारे पॉइंट्स पढ़े थे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। आज हम लोग देखेंगे, सबसे पहले आप लोग यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है कि हमारे परिवेश में विभिन्न प्रकार के जंतु और पौधे पाए जाते हैं। आप जानते हैं कि कौन जंतु या कौन पौधे कहाँ रहता है या उगता है, जैसे, और इन्हीं के आधार पर आप सभी लोग देखेंगे कि जंतुओं जीवों के रहने के आधार पर ही प्रत्येक जीवधारी का एक विशिष्ट पर्यावरण में रहता है या उसका एक विशिष्ट पर्यावरण अनुकूल होता है जहाँ वो रहता है। जैसे यहाँ आप देख पाएंगे सजीव प्राय, मतलब यहाँ हम लोग जो बात करेंगे वो लिविंग थिंग्स की बात करेंगे, वो प्राय तीन स्थानों पे रहते हैं मुख्यतः, हालांकि वो चार हो जाता है, अभी हम लोग आगे देखेंगे। पहला है जल में रहेंगे या स्थल पे रहेंगे, वायु में रहेंगे, और ऐसे कई जीव हैं जो कि दोनों जगहों पे रहते हैं, जैसे जल में भी रहेंगे, थल पे भी रहेंगे, भूमि पे भी रहेंगे। इसी प्रकार जंतु जलीय, स्थलीय, उभयचर और वायवीय होते हैं। इन चार प्रकार के जंतु पाए जाते हैं, ये आप लोग नोट करिएगा। यहाँ पे ये सभी लोग नोट कर लेंगे, चार प्रकार के होते हैं, जिसमें जलीय, जलीय का मतलब जो सिर्फ जल में रहती हैं, जैसे मछलियां हैं, उसमें जितने भी जीव हैं जो कि सिर्फ जल में रहते हैं। स्थलीय जो सिर्फ स्थल पे रहते हैं, जैसे गाय हो गई, भैंस हो गए, कुत्ते हो गए, ये सारे जो जानवर हैं। मनुष्य हो गया जो कि स्थल पे ही रहता है मैक्सिमम। उभयचर जो हैं वो इन स्थलीय और जलीय दोनों में रहते हैं, जैसे आप मगरमच्छ को कह लीजिए, आप देख पाएंगे कि कछुआ जो है वो दोनों में रहता है। तो ऐसे कई जीव हैं जो कि दोनों जगहों पर रहते हैं। उभयचर। वायवीय जो होते हैं, ये पूरी तरीके से ये कहना कि वायु में ही रहते हैं तो ऐसा संभव नहीं है, लेकिन पक्षियां जो हैं वो वायवीय जीव हैं जो कि वायु में अधिकतर हवा में रहती हैं, ठीक है। उसके बाद आपके लिए क्रियाकलाप है कि आप इसको और सब समझने के लिए डिटेल से एक ऐसा ही कॉलम बना लें, उसमें जलीय जंतु में लिखें, जैसे झींगा मछली। अब मछलियों में कई प्रकार हैं, आप मछली लिख सकते हैं, ढेर सारे आप लिख सकते हैं। स्थलीय जंतु में लिखें जो स्थल पे रहते हैं, जैसे बंदर हो गया, हाथी हो गया। आप ये मतलब आपको जब आप कहीं बताएंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे, तो आपके पास एग्जाम्पल होने चाहिए, आप बताओगे और वही एग्जाम्पल हो जो उनके आसपास दिखे। किसी ऐसे जानवर का भी नाम हम नहीं लेंगे जो उसने देखा ही ना हो। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ गाय, क्योंकि आप सभी लोगों ने गाय देखी होगी, भैंस देखा होगा, फिर उसके बाद घोड़ा आप कह लीजिए जो कि हमारे अगल बगल पाया जाता है। तो ये सारे स्थलीय हैं। उभयचर में देखिए यहाँ घोंघा लिखा है, घोंघा के बाद कछुआ है।
कछुआ है, केंचुआ भी है कुछ हद तक। उसके बाद आपको मगरमच्छ मिलेगा, मगर जो है ये दोनों जगहों पे रहता है। वा, वायवीय जंतुओं में जो वायु में रहते हैं उसमें कौवा है। अब जितने भी पक्षियों का नाम ले लें, पक्षी कह देते हैं तो सारे उसमें पक्षी जीव आ जाते हैं, ये ध्यान रखेंगे। आप एक चीज और नोटिस किए होंगे, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि नागफनी कहाँ उगती है और कुमुदनी कहाँ उगती है, तो आप इसका अगर थोड़ा सा आप वो लगाएंगे, आप सोचेंगे इस पे, तो आप इसका आंसर दे पाएंगे। इसका मतलब क्या होगा कि हर पौधा जो होगा उसका एक निश्चित, आप कह सकते हैं कि उसको एक निश्चित वातावरण या निश्चित प्रकार का उसको परिवेश चाहिए, वो हर परिवेश में नहीं हो सकता है। नागफनी जो होती है वो सूखे जगहों पे होती है, जैसे नागफनी का आप पेड़ देखे होंगे, और जितने भी कटीले पौधे होते हैं 95% कटीले पौधे सूखे जगहों पे ही होते हैं, या उनको ऐसी जगह चाहिए जो कि सूखी हो, उनको पानी की कम से कम आवश्यकता होती है। और कुमुदनी जैसे फल जो हैं, सॉरी कुमुदनी जैसे फूल जो हैं, इनको चाहिए जहाँ पे पानी हो अधिकतम। जैसे जलकुंभी भी हुई, ये सिर्फ पानी में, कमल जो है ये सिर्फ पानी में खिलता है, अगर पानी नहीं रहेगा तो कमल जो है वो नहीं खिलेगा। ये आप देख पाएंगे कि ऐसे, तो ये क्या है कि ये इनका एक अनुकूल वातावरण है। उसी प्रकार से यहाँ देख पाएंगे ये वनस्पति अपने वातावरण में उगने तथा विकसित होने के लिए अनुकूलित होती हैं। इन जीवधारियों के अनेक प्रतिकूल वातावरण में रखा जाए, अगर इन जीवधारियों को, जैसे किसी भी जीव को उठा लीजिए, अगर आप गाय को अगर पानी में रखेंगे तो वो उसका जीवन नष्ट हो जाएगा, मतलब क्योंकि पानी उसके लिए अनुकूल वातावरण नहीं है। यहाँ कहने का अर्थ है, इस आधार पर, इस निष्कर्ष पे हम लोग पहुंचते हैं कि ये सभी जानने के बाद कि इस तरह सभी जीवधारी जो होते हैं, जीवधारी में मनुष्य भी आ जाएगा, वातावरण के अनुसार अनुकूलित होते हैं, वो जीवन अपना जो जीते हैं वो वातावरण के अनुसार जीते हैं। अभी मैं बताऊंगा, जैसे अगर हम मनुष्य हैं, अगर हम इंडिया में रह रहे हैं तो इंडिया एक ऐस, ऐसा प्लेस है, हमारा एक देश, हमारा इतना उत्कृष्ट स्थान है कि यहाँ पे हर ऋतुओं का हमें आभास होता है। आप यूरोप में चले जाएंगे वहाँ ठंडी बहुत ज़्यादा होती है, आप रेगिस्तानी क्षेत्र में चले जाएंगे, अरब क्षेत्रों में चले जाएंगे तो वहाँ गर्मी ज़्यादा होती है, तो वहाँ के लोगों का पहनावा अलग होता है, रहन सहन अलग होता है और बनावट भी बहुत हद तक अलग हो जाती है। जैसे जो पहाड़ पे रहते हैं उन लोगों की हाइट छोटी होती है और उनकी आंखें जो होती है वो थोड़ी सी उभरी हुई होती हैं। वो इस वजह से होती है क्योंकि वहाँ का वातावरण, वहाँ का आप कह सकते हैं कि वहाँ का परिवेश, प्राकृतिक परिवेश ऐसा है कि उन्हें वो लंबे समय से लंबे समय तक उनमें परिवर्तन होते आए हैं, तो इस वजह से उनका आकार शारीरिक और मानसिक परिवर्तित हो गया है। इस निष्कर्ष पे हम लोग पहुंचेंगे क्योंकि आपके एग्जाम में डेफिनेशन पूछी जाती है कि अनुकूलन क्या है या अनुकूलन किसे कहते हैं। अनुकूलन को इंग्लिश में एडाप्टेशन कहते हैं। एडाप्टेशन क्या है देख लीजिए, आकृति, आकार, रंग, रूप, रचना या आवास संबंधी लक्षणों में परिवर्तन जो सजीव को पर्यावरण में सफलतापूर्वक जीवित रहने में सहायक होता है।
जो भी हम परिवर्तन इस पर्यावरण में जीवित रहने के लिए करते हैं, यहाँ पे सजीव इसलिए लिखा है कि ये सिर्फ सजीव पे अप्लाई होता है। जैसे निर्जीव को ये फर्क नहीं पड़ता है कि उसको गर्मी लग रही है या ठंडी लग रही है या वो भीग रहा है, ऐसा तो नहीं है। सजीव को ये मैटर करता है। तो हम जितने भी जीव जंतु हैं पर्यावरण के अनुसार जो अपने में परिवर्तन करते हैं जीवित रहने के लिए, जैसे हम ठंडी में कम कपड़ों में नहीं रह सकते हैं क्योंकि हमें ठंड लग जाएगी, तो हमें पता है कि हमें ठंड लग जाएगी, हम बीमार हो जाएंगे, तो इस वजह से हम अपने शरीर को ढक के रहते हैं। गर्मियों में क्या होता है कि अधिक कपड़े पहने रहेंगे तो वो भी एक अलग तरीके का ये हो जाएगा, पसीना हो जाएगा या उस समय भी बीमार पड़ सकते हैं। तो हम आप कॉटन के कपड़े पहनते हैं, हल्के कपड़े पहनते हैं। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये सब सभी चीज़ें अनुकूलन कहलाती हैं कि पर्यावरण के हिसाब से अपने अंदर के परिवर्तन, चाहे वो शारीरिक परिवर्तन हो, मानसिक परिवर्तन हो, ढेर सारे परिवर्तन होते हैं। जैसे आ, जैसे अगर हमें भौतिक परिवर्तन देखा जाए तो हमें जहाँ पे आप सभी लोगों को पता है, एक चीज़ आप यहाँ पे देख पाएंगे, आ, मैं आप लोगों को यहाँ दिखा दे रहा हूँ। जैसे आप सभी लोग देख पाएंगे कि हर अलग-अलग भौगोलिक जगहों के घर के आकार अलग होते हैं। जैसे हमारे उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे लगभग घर ऐसे ही बनते हैं, लेकिन जहाँ ज़्यादा वर्षा होती है वहाँ के घर इस तरीके से शेप में होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि बारिश का पानी आसानी से गिर जाए। हमारे यहाँ पे बारिश बारहों महीना नहीं होती है, बहुत बहुत जगहों पे घर के आकार कुछ अलग ढंग से होते हैं, उसके भौगोलिक कारण भी होते हैं। तो ये दोनों आप काफ़ी उपयुक्त हैं आप लोगों को ये समझने के लिए। यहाँ पे अब हम लोग देखेंगे कि अनुकूलन में होने वाले परिवर्तन। अब हम लोग ये देखेंगे कि अनुकूलन में आखिर क्या-क्या परिवर्तन होते हैं, वो प्राकृतिक परिवर्तन में क्या-क्या है। यहाँ देख लीजिए, विभिन्न जातियों में वातावरण के अनुसार होने वाले परिवर्तनों में शारीरिक निम्नलिखित रूप से अपने अंगों में परिवर्तन कर लेता है। जैसे देखिए होता क्या है कि जितने भी मनुष्य हैं, जीव जंतु हैं, वो अपने वातावरण के अनुसार उनके शरीर में ऑलरेडी, या आप कह सकते हैं कि बहुत लंबे समय से परिवर्तन होते होते प्राकृतिक रूप से वो ऐसे परिवर्तन आ गए हैं कि जो अब वो प्राकृतिक के साथ मतलब वातावरण के अनुकूल रहकर जीवित रह सकते हैं और आप कह सकते हैं कि वो उनके लिए उपयुक्त भी है। जैसे देखिए सबसे पहले शरीर की बनावट की बात की जाए तो शरीर की बनावट हमारे भौगोलिक क्षेत्रों पे मैटर करती है। सबसे पहले यहाँ देख लीजिए, वातावरण के अनुसार शरीर चपटा, पतला, लंबा, बेलनकार, लंबा चौड़ा या हल्का फुल्का हो जाता है। ये यहाँ पे तो जंतुओं की बात की जा रही है, लेकिन आप मनुष्य पे भी देखेंगे। जैसे जो ठंडे प्रदेशों में लोग रहते हैं वो गोरे होते हैं यूजुअली, और जो अफ्रीका कंट्रीज में देखेंगे तो वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा सांवले या काले रंग के होते हैं। ये भौगोलिक उनके कह सकते हैं परिवेश का असर है। जिनके यहाँ पे सूर्य की रोशनी डायरेक्ट पड़ती है तो उनसे उसकी स्किन जो है वो काली हो जाती है। जो पहाड़ पे लोग रहते हैं वो क्या होते हैं, उनकी हाइट छोटी होती है। जो पहाड़ पे लोग रहते हैं उनकी हाइट छोटी होती है, जो मैदानी क्षेत्रों में रहते हैं उनकी हाइट बड़ी होती है। तो ये सब भौगोलिक आप कह सकते हैं क्षेत्रों के कारण है और ये पर्यावरण के हिसाब से हमारे शरीर में परिवर्तन हो जाता है। सिर की बात करें तो सिर की स्थिति तथा बनावट भी वातावरण के लिए उपयुक्त होती है। इसके पीछे का खींचा हुआ, चपटा हुआ, फैला हुआ या पतला नेत्रों का स्थिति, जैसा मैंने आपको बताया कि आप देखेंगे कि जो पूर्व के मतलब हमारे उत्तर पूर्व के नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं उनकी आंखें उभरी हुई हैं, ये उनके परिवेश के कारण है। अगर हम भी जाएंगे तो हमारी अपकमिंग दो तीन जनरेशन जो होगी वहाँ वो भी उसी तरीके से वहाँ पे मतलब हमारे शरीर में वो परिवर्तन आने लगेगा, एक एक जनरेशन में नहीं कई जनरेशनों के बाद। वहाँ आप देख पाएंगे कि जो पानी में जीव रहते हैं उनके निमेशक झिल्लियां पाई जाती हैं, उनके आंख के ऊपर झिल्ली रहती है जिससे कि वो पानी में देख सकें। ये आप सभी लोग अगर बायो पढ़े होंगे तो थोड़ा सा जानते होंगे। उसके बाद नेत्र त्वचा के पीछे, नेत्र के नीचे छिपे हुए तथा सिर पर उभरे हुए होते हैं। अलग अलग जैसे भी जीव होते हैं, जैसे जो जल में जीव रहते हैं उनकी आंखें आगे ज़्यादा निकली हुई होती हैं क्योंकि उनको पानी में, जैसे मछलियां जो हैं उनकी आंखें आप देखोगे आप उभरी हुई होती हैं। तो ये ये अनुकूलन का ही एक हिस्सा है या अनुकूलन का ही वो एक भाग है। उसके बाद पैरों की बनावट, जिसको पादों की बनावट लिखा है, स्ट्रक्चर ऑफ लिम्स। लिम्स में बहुत मैटर करता है, मैं आप लोगों को एक अभी इमेज के थ्रू दिखाऊंगा। यहाँ आप देख लीजिए कि विभिन्न जातियों में वातावरण के अनुसार अग्र और पश्च, आगे और पिछले पैर जो होते हैं, पैर की रचना में अंतर होता है। जैसे मनुष्य के आप देखेंगे कि हमारे जैसे हाथ हैं वैसे पैर नहीं है, और जैसे पैर हैं वैसे हाथ नहीं है। तो ये हमारे आप हमारे वातावरण के अनुसार इसमें ये परिवर्तन है। जैसे देखिए दौड़ने वाले जंतु जैसे घोड़े के पैर अधिक मजबूत होते हैं, आप यहाँ देख पाएंगे। अब हम लोग यहाँ देख लेते हैं, जैसे मान लीजिए ये हिरण दौड़ रहा है तो इसके पैर जो देखेंगे ये काफी मजबूत होंगे और आप कह सकते हैं कि बड़े कठोर होंगे। चीता के पैर जो होंगे इसको बहुत, ये तीव्र दौड़ता है तो इसके लचीले होंगे। हाथी के पैर आप देखेंगे तो उसके बहुत ही चौड़े पैर होंगे और बहुत ही मजबूत होंगे क्योंकि उसका शरीर बहुत भारी है। वहीं कंगारू का पैर देखेंगे तो बहुत ही लचीला और नाखून दार होगा जिससे कि वो उछल सके। उसी तरीके से आप देखेंगे सील मछली है तो इसके इसके लिम्स जो हैं, इसके ये भी एक तरीके से इसके हाथ और पैर ही हैं जो कि उसको तैरने में मदद करते हैं, तो ये काफ़ी चौड़े होते हैं। इसी तरीके से ये सभी क्या है, ये शारीरिक परिवर्तन है अनुकूलन के। अगर मान लो आपकी, अगर इसके पैर ऐसे नहीं रहते तो ये पानी में तैर नहीं पाती, एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा पाती। जैसे पेंगुइन जो मछली है, सॉरी पेंगुइन जो पक्षी है, आप सभी लोग जानते भी होंगे, मैं यहाँ बना दे रहा हूँ, थोड़ी सी मेरी ड्राइंग उतनी अच्छी तो नहीं है, लेकिन आप देख पाएंगे कि उसके पैर जो होते हैं वो उड़ नहीं पाती है। पेंगुइन जो है वो उड़ नहीं पाती है, उसके पंख तो होते हैं लेकिन वो उड़ नहीं पाती, जिसकी वजह से वो अधिक ट्रेवल नहीं कर पाती है। तो ये सारे, अगर हो सकता है भविष्य में वो परिवर्तन उड़ना सीख ले, उसके पंख बड़े हो जाएं तो वो उड़ भी सकती है। तो ये थोड़े परिवर्तन है। उसी तरीके से आप देख पाएंगे कि जो जैसे यहाँ लिखिए, देखिए कुछ ऐसे जंतु होते हैं जिनको खोदने के लिए या वो ऐसे चीज़ें खाते हैं जो कि ज़मीन के अंदर गड़ी हुई होती हैं, तो उनके उनके नाखूनदार आप कह सकते हैं उनके हाथ होते हैं जिससे कि वो उसको खोद पाएँ। तो ये सारी चीज़ें इसमें खरगोश है, खरगोश के पंजे जो हैं वो नाखूनदार होते हैं, ये भी अनुकूलन का एक हिस्सा है। अगला आप देख लीजिए उंगलियों की संख्या, नंबर ऑफ डिजिट्स। आप देख पाएंगे कि आप भौगोलिक परिवर्तन के साथ साथ या भौगोलिक क्षेत्रों के अंतर के साथ साथ जो वहाँ के जीव पाए जाते हैं उसमें भी अंतर देखने को मिलेगा। उनके उनके पैरों की संख्या में, जैसे आप यहाँ देख पाएंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है, आप इसको देखिएगा। वातावरण की आवश्यकता अनुसार पैरों में उंगलियों की संख्या में भी परिवर्तन होता है। जैसे वातावरण में जंतु रहता है, जीव रहता है, उसके हिसाब से उसके अंदर वैसे परिवर्तन आ जाते हैं। जैसे प्लांटिग्रेड पैर जो है, प्लांटिग्रेड पैर का मतलब होता है जिनके पांच उंगलियां होती हैं और पैरों में या हाथों में, दोनों में कह लीजिए, तथा यहाँ पे पैरों की बात की गई है, तथा पृथ्वी पर टिकी हुई होती है, जैसे भालू, बैबून और मनुष्य। हम लोगों की पांच उंगलियां हैं और पांच उंगलियां नेचर ने इसलिए दी है कि हम शरीर, हम जमीन पे स्थिर होकर टिके रहें। उसी तरीके से आप देख पाएंगे कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि सारे जितने भी जीव हैं उनकी पांच उंगलियां हैं। डीजी ग्रेड कहते हैं जिसमें चार, जिन जीवों में चार उंगलियां पाई जाती है, जैसे हाइना। एक उंगली ग्रेड कहते हैं जिसमें सिर्फ एक उंगली पाई जाती है, जैसे घोड़ा। आप कहेंगे एक उंगली, एक उंगली का मतलब इसको आप खूर कहते हैं, उसको शायद खूर कहते हैं, हूफ कहते हैं इंग्लिश में। उसको वो सिर्फ एक ही रहता है क्योंकि उसको कूदना है, उसको जंप करना है, तो वो सिर्फ एक ही रहता है। शायद दो रहता तो वो उतने आसानी से वो काम नहीं कर सकता मजबूती से। उसके बाद आप देखेंगे पूंछ एक संतुलित अंग बैलेंसिंग ऑर्गन के रूप में प्रयोग हो सकती है, सुरक्षा का कार्य भी कर सकती है और आधार पर लिपटने का कार्य भी कर सकती है। इस प्रकार इनकी संरचना फैली हुई थी, लंबी पतली लंबी कुंडलित हो सकती हैं। पूंछ का भी बहुत बड़ा रोल है, हालांकि ये पूंछ धीरे धीरे विलुप्त होते जा रहे हैं, बहुत सारे जीवों में अब ये छोटे होते जा रहे हैं। जैसे बंदरों की पूंछ होती है, कुछ बंदर जो होते हैं वो अपने पूंछों का इस्तेमाल आप देख सकते हैं कि टहनियों पे अगर पेड़ पे बैठे हैं तो उसमें फंसा लेते हैं, तो उसका भी यूज है। लेकिन आप देखेंगे अगर वो जीव उस पूंछ का यूज करना कम कर देगा तो उस वो धीरे धीरे अंग छोटा होते होते समाप्त हो जाएगा, ये भी देखा गया है। त्वचा की बात की जाए तो त्वचा बहुत मैटर करती है। जैसा मैंने आपको बताया कि आप जिस पर जिस स्थान पे रहते हैं उस तरीके की आपकी त्वचा रहेगी। जैसे अगर आप ऐसे स्थान पे रहते हैं जहाँ पे बहुत गर्मी है तो आपकी जो त्वचा होगी वो तैली त्वचा होगी, तैली मतलब थोड़ा ऑयली स्किन होगी। और आप ऐसी जगहों पे रहते हैं जहाँ ठंडा है तो आपकी त्वचा जो होगी वो रूखी होगी। जैसे आप देखते होंगे ठंडी आती है तो हमारे फेस जो है वो रूखा हो जाता है, गर्मी आती है तो पसीने से तैली त्वचा हो जाती है। तो ये सभी, और ये जरूरी है, अगर ये परिवर्तन नहीं होगा तो शायद उससे हमारे बॉडी पे बैड इम्पैक्ट पड़े। देखिए त्वचा में लिखा है वातावरण के उपयुक्त जंतुओं की त्वचा में भी परिवर्तन होता है। जलीय जंतुओं में चिकनी त्वचा, देखिए एक और अच्छा पॉइंट है यहाँ पे, जो भी जंतु जो है वो पानी में रहता है, तो आप सभी लोग ऐसे भी सोच सकते हैं कि जो जंतु पानी में रहेगा तो उसकी ऑटोमेटिकली जो त्वचा होगी वो चिकनी हो जाएगी, चिकनी त्वचा होगी उसकी, क्योंकि वो हमेशा पानी में रहता है और पानी में रहने वाली सभी चीज़ें जो है वो चिकनी ही होती हैं। वायु में रहने वाले जो आप कह सकते हैं कि जीव होंगे, उनको, उनके पास पंख होंगे या पर युक्त होंगे, उनके किसी न किसी छोटे बड़े पर होंगे तभी वो वायु में रहेंगे। और पृथ्वी पर रहने वाले जो होंगे जीव वो बाल युक्त होंगे, त्वचा युक्त होंगे, क्योंकि उनको ठंडी में आप देख पाएंगे बहुत सारे जीव हैं जिनकी त्वचा जो होती है वो उसमें बाल होते हैं। उसके, उसका कारण क्या होता है कि जब ठंड पड़े तो वो अपने को आप कह सकते हैं कि ढक सकें या वो बाल उपयोगी हों उनको ढकने में। जैसे कुत्तों के ऊपर आप देखेंगे तो उनके ऊपर बाल होते हैं क्योंकि वो पृथ्वी पर रहते हैं और उनको ढेर सारे मौसम फेस करने होते हैं, या इसलिए ये उनके शारीरिक परिवर्तन है अपने जीवन को बचाए रखने के लिए, या आप कह सकते हैं कि पृथ्वी पर बने रहने के लिए। तो ये बेसिकली अनुकूलन आज हमने पढ़ा। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि अनुकूलन के प्रकार कितने होते हैं, और उसके बाद ये अगला जो क्ला, अगली जो क्लास होगी उसमें ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। यहाँ पे बेसिकली आप, आप ये भी पूछ सकते हैं कि सर ये पढ़ना जरूरी क्यों है? तो ये पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि आपको ये पता चल सके कि हमारे शरीर में परिवर्तन, हमारे शरीर में यहाँ पे थोड़ा सा जंतुओं पे फोकस था, लेकिन हमारे शरीर में भी जो परिवर्तन है वो आप कह सकते हैं कि वो पर्यावरण के हिसाब से ही होता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो पॉइंट है इसको आप नोट कर लीजिएगा अगर आप नोट्स बना रहे हैं। शॉर्ट पॉइंट में अनुकूलन में होने वाले परिवर्तन आपको अगर एग्जाम में आया पांच पॉइंट आप लिखेंगे, शारीरिक बनावट, सिर, पैरों की बनावट, उंगलियों की संख्या और पूंछ या त्वचा। पूंछ को अगर नहीं भी लिखेंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन त्वचा को जरूर लिखेंगे। पांच पॉइंट लिख देंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेगा। तो इसलिए ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे आप इसका टॉपिक देख सकते हैं, जंतुओं और वनस्पतियों में ये विशेष कर दिया गया है। देखिए जब वनस्पतियों पौधों की बात आएगी तो पौधों में भी ऐसे अंतर आते हैं। आप देख पाएंगे कि जहाँ ज़्यादा, मैं आपको दिखा रहा हूँ, जहाँ ज़्यादा बर्फ पड़ती है वहाँ के पौधे, पौधों का शेप कुछ इस तरीके से हो जाता है कि बर्फ पड़े और गिर जाए। हमारे यहाँ इस तरीके से नहीं, हमारे यहाँ सदाबहार वन है। आप सभी लोग वनों के प्रकार जानते होंगे, जहाँ जैसा वातावरण होता है वहाँ वैसे पेड़ और वहाँ वैसे फल मिलते हैं। तो इसलिए ये सभी क्या है, अनुकूलन का ही हिस्सा है। तो ये आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा। अनुकूलन की डेफिनेशन याद कर लीजिएगा कि जो सजीव को पर्यावरण में सफलतापूर्वक जीवित रहने में सहायक होती है वही अनुकूलन है। अनुकूलन में ढेर सारे आ, हम परिवर्तन करते हैं, चाहे वो शारीरिक परिवर्तन हो, मानसिक परिवर्तन हो। जैसे हम कहीं ठंडे प्रदेश में जाएंगे तो हमें ज़्यादा ठंडा लगेगा वहाँ के लोगों के कंपेरेटिवली, क्योंकि वहाँ के लोग जो रह रहे हैं अब उन्हें आप कहते हैं ना उन्हें आदत हो गई है, मतलब वो अपने को ढाल चुके हैं उस परिवेश में। यही अनुकूलन है।
आई होप आपको ये क्लास समझ में आई होगी। अगर कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी लाइव सेशन जब होगा तो वहाँ पे भी पूछ सकते हैं, लेकिन लिख कर रखें कि क्या क्या पूछना है। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास और अपडेट में। तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.